नमस्कार दोस्तों, QuriousWealth में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में मैं फिर से आपको कुछ ऐसे stocks के बारे में बताऊंगा जो अपना स्विंग देने के लिए तैयार हैं और उस स्विंग का फ़ायदा उठा के आप swing trading कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको कुछ stocks के नाम बताऊंगा, उनके Breakout लेवल्स बताऊंगा जो कि तैयार बैठे हैं, किसी भी वक्त किसी भी दिन अपना Breakout दे सकते हैं और जिस Breakout का फ़ायदा उठा करके आप एक अच्छा स्विंग ट्रेड ले सकते हैं, जिसके अंदर आप कोशिश कर सकते हैं पाँच से सात परसेंट का मिनिमम रिटर्न या मिनिमम प्रॉफिट कमा सके। अगर स्विंग स्ट्रांग रहा, मार्केट का सपोर्ट रहा तो आपको और भी ज़्यादा मुनाफा इन stocks के अंदर से निकल सकता है। तो चलिए आपको उन्हीं सभी stocks के बारे में बताता हूं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी तरीके की वैल्यूएबल information आपको सही समय पे मिलती रहे और आपसे कोई भी information मिस ना हो। उम्मीद करूंगा जो मैंने रिसेंटली Stock Market के अंदर Intraday ट्रेडिंग की Strategy शेयर की थी वो आपने देखी होंगी। अगर नहीं देखी है तो देख सकते हैं, उसका लिंक जो है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। तो चलिए Stock के ऊपर शुरू करते हैं। ये Tata Motor का Stock है जो कि कुछ दिन पहले मैंने सजेस्ट किया था लगभग 335-340 के आसपास। उसने वहां से हमको 10-15 रुपए का गेन ऑलरेडी दिखा दिया है। बट आज जिन stocks के बारे में मैं बात करने वाला हूं उसमें सबसे पहले है स्पार्क, या फिर जिसको लोग सन फार्मा एडवांस भी बोलते हैं। इसको आप देखेंगे Stock में हमको बहुत ही अच्छा पैटर्न बनता हुआ नज़र आ रहा है, जिसको मैं ड्रॉ करके देखूंगा और जहां पे हमको Breakout भी बहुत ही अच्छा मिल चुका है। ये आप देख सकते हैं मुझे एक बहुत ही बेहतरीन फ्लैग का फॉर्मेशन इसके अंदर हुआ है। अगर मैं यहाँ तक का पोल लेता हूँ तो भी मुझे बहुत ही अच्छे टारगेट निकल के आएंगे। तो इस पैटर्न के हिसाब से या फ्लैग Breakout जो हमको ऑलरेडी हो चुका है, आप देखेंगे यहाँ पे वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा है, इसलिए मैं इसको बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे हमको बहुत ही अच्छी बाइंग देखी थी, कंसोलिडेशन हुआ और उसके बाद फिर इसने बहुत ही अच्छा Breakout दिया है। तो आप इंतज़ार कर सकते हैं। Stock में जैसा हमेशा बताता हूँ, Breakout देने के बाद रीटेस्ट करने की कोशिश करता है तो हो सकता है 240 के आसपास आए। तो आपको ये Stock अगर 245 से 240 के आसपास मिलता है तो वो बहुत सही समय रहेगा Stock के अंदर एंट्री लेने का, क्योंकि उसमें आपका रिस्क टू रिवॉर्ड भी काफ़ी कम हो जाता है। stop loss आपका इसके अंदर 230 के आसपास का निकल के आएगा। जहाँ तक टारगेट की मैं बात करूँ, यहाँ से पहला टारगेट आपका 262, सेकेंड टारगेट 271 एंड थर्ड टारगेट 285 के निकल के आते हैं। ये डेली चार्ट के हिसाब से हमको पता चल रहा है। अगर मैं आपको वीकली चार्ट से दिखाऊं तो हम, मैंने जो यहाँ पे आपको वॉल्यूम एडिशन बहुत ज़्यादा दिखाया था वो इस वजह से था। यहाँ पे आप देखेंगे एक अच्छा रेजिस्टेंस जोन था जिसको Stock ने Breakout दिया है।
कंसोलिडेट हुआ, फिर से एक अच्छा Breakout हमको मिला है। तो नेक्स्ट टारगेट या नेक्स्ट रेजिस्टेंस जो इसके अंदर हमारे लिए आ रहा है वो ये लेवल का आ रहा है जो कि है 278 280 का। इसलिए जो मेरा फाइनल टारगेट है वो 285 का है, जिसके पास जाके Stock रेजिस्टेंस दिखा सकता है। तो इस Stock के अंदर आप नज़र बनाइए कि वो अपने वॉच लिस्ट में रखिए, सही समय पे एंट्री लेते ही ये Stock आपको यहाँ से कम से कम 35 से 40 पॉइंट की रैली आसानी से दिखा सकता है। अगले अगर मैं टाइम ड्यूरेशन की बात करूं तो इसमें हमको टाइम ड्यूरेशन लग सकता है 7 से 10 दिन का, 10 ट्रेडिंग डे की बात कर रहा हूं तो 10 ट्रेडिंग डे में आपको वो लेवल्स भी देखने के लिए मिल सकते हैं अगर ये Breakout फेक Breakout में कन्वर्ट नहीं होता है। तो करंटली पॉसिबिलिटी है कि ये Breakout हमारा सक्सेसफुल Breakout है और यहाँ से हमको अपसाइड डायरेक्शन अच्छा देखने के लिए मिलेगा। वो है इंडिको रेमेडीज। इसको भी मैं आपको पहले डेली चार्ट पे दिखाता हूँ। इसमें भी हमको ऑलमोस्ट सेम चीज़ नज़र आ रही है। यहाँ पे आप देखेंगे एक अच्छा मेरा जो फ्लैग है उसका फॉर्मेशन हो रहा है। तो इस फ्लैग के Breakout के बाद आप ऑलरेडी देख सकते हैं इसमें भी हमारा Breakout ऑलरेडी हो चुका है। यहाँ पे मुझे अगेन उम्मीद है कि यहाँ से करेक्शन आएगा। तो सही समय आपका Stock के अंदर एंट्री बनाने का रहेगा 405 से 415 के बीच में अगर आप एंट्री बनाते हैं तो वो सही लेवल्स रहेंगे। stop loss की जहाँ तक बात करूँ इसमें 390 का stop loss निकल के आएगा। टारगेट्स जो हमको देखने के लिए मिलते हैं, क्योंकि आप 315 के आसपास एंट्री लेंगे या 310 के आसपास एंट्री लेंगे तो आपका पहला टारगेट रहेगा जो रहेगा 425 का, जहाँ पे आज की क्लोजिंग हुई है। आपको नीचे ओपन के लेवल पे बाय करना है। अगर नीचे नहीं आता है तो आप इस Stock को छोड़ भी सकते हैं। सेकंड टारगेट मेरा रहेगा 435 का और थर्ड टारगेट मेरा रहेगा 450 का। तो ये तीन टारगेट मेरे रहेंगे। टाइम ड्यूरेशन की भी इसमें बात करूं तो हमको लगभग 7 से 10 दिन का टाइम ड्यूरेशन हो सकता है कि इसके अंदर लग जाए। अगर मैं आपको वीकली चार्ट पे इस Stock को दिखाता हूँ तो आपको एक बहुत ही अच्छी चीज़ समझ में आएगी, जो कि आप देख सकते हैं कि मेरा एक बहुत ही अच्छा सॉसर का जो पैटर्न है वो इसके अंदर बनता हुआ नज़र आ रहा है। करंटली Stock का जो मेरा Breakout लेवल था वो था चार सौ आठ रुपये का। अब मैं इसको वापस से आपको डेली चार्ट पे लेके जाता हूँ तो आप देखेंगे ये जो मेरा लेवल था 405 से लेके 408 का लेवल था, जो मेरा सॉसर के हिसाब से एक रेजिस्टेंस लेवल था, उसको मुझे बहुत ही अच्छे से Breakout मिल गया है। अब इसके अंदर बहुत ही अच्छे हायर लेवल हमको देखने के लिए मिल सकते हैं, जो कि लगभग यहाँ से 600 के टारगेट देते हैं, लेकिन वो swing trading के टारगेट नहीं है, उसको आपको मीडियम टर्म के टारगेट कंसीडर करने पड़ेंगे। डिपेंडिंग ऑन वीकली चार्ट में सॉसर पैटर्न बन रहा था तो वीकली चार्ट में ही उसका Breakout होना चाहिए। यानी कि इस वीकेंड पे अगर मेरा Stock का प्राइस 435 के आसपास या 440 के आसपास रहता है तो मैं इसको कंसीडर करूंगा कि ये एक सक्सेसफुल Breakout हुआ है। और लॉन्गर ड्यूरेशन में यानी कि 6 से 9 महीने के ड्यूरेशन में ये Stock हमको 600 रुपये तक के भी लेवल दिखा सकता है। अगला Stock जो है ये आप देखेंगे इसके अंदर भी फ्लैग का Breakout ऑलरेडी हमको देखने के लिए आज मिल चुका है। जनरली आज जो भी Stock मैं लेके आ रहा हूँ मोस्टली stocks में हमारा फ्लैग का Breakout ऑलरेडी हो चुका है। यहाँ पे भी आप देखेंगे मेरा फ्लैग का Breakout हो गया है। Stock जो है Tata Motors डीवीआर है। Tata Motors को मैंने दो दिन पहले ही स्विंग ट्रेड के हिसाब से सजेस्ट किया था, उसमें हमको बहुत ही अच्छी रैली भी देखने के लिए मिल चुकी थी। डेली चार्ट के हिसाब से अच्छा Breakout है, वॉल्यूम एडिशन है। इसके अंदर जो मेरे टारगेट रहेंगे डेली चार्ट के हिसाब से पहला टारगेट के आसपास ऑलरेडी जा चुका है Stock, तो हो सकता है थोड़ा करेक्शन आए। सही समय इसके अंदर भी एंट्री लेने का रहेगा। 156 या फिर 160 के आसपास आप एंट्री ले सकते हैं। Stop loss 148 का निकल के आएगा। टारगेट जो रहेंगे 165 के, 170 के एंड 176 के टारगेट इसके अंदर निकल के आएंगे। आप देख सकते हैं टारगेट मेरे बहुत ज़्यादा नहीं निकल के आ रहे हैं, बट परसेंटेज के टर्म्स के हिसाब से मेरे को अच्छा टारगेट यहाँ पे भी दिखाई दे रहा है। 10% तक के लेवल्स मुझे इसके अंदर दिखाई दे रहे हैं। टाइम ड्यूरेशन इसके लिए भी जो है 10 से 12 ट्रेडिंग सेशन इसमें लग सकते हैं। अब इसको मैं आपको वीकली चार्ट पे दिखाऊं तो वीकली चार्ट पे आपको एक अलग फ्लैग दिखाई देगा जो कि है ये। वीकली चार्ट पे भी मेरा अच्छा फ्लैग बना है, तो वीकली चार्ट के हिसाब से भी फ्लैग में मेरा Breakout हुआ है, कंसोलिडेट हुआ है और अगेन ऊपर गया है। तो वीकली चार्ट के हिसाब से लॉन्गर ड्यूरेशन में अगर आप इसको दो महीने तक रखते हैं तो यहाँ से आपको आसानी से 190 और 200 रुपए के लेवल्स देखने के लिए मिल सकते हैं। दोस्तों अगला जो Stock है वो है जिंदल सा। ये मैंने ऑलरेडी सजेस्ट किया था लगभग 100 रुपए के आसपास। उसके बाद आप देख सकते हैं इसमें किस तरीके की रैली ऑलरेडी आ चुकी है। अगेन हमको स्विंग ट्रेड एक बहुत ही बेहतरीन मिल रहा है डेली चार्ट के ऊपर। इसके अंदर अभी तक Breakout नहीं आया है, फ्लैग का फॉर्मेशन हो रहा है, तो आप इंतज़ार कीजिए, इसके लेवल्स को ध्यान रखिए। जैसे ही Stock की क्लोजिंग होती है 115 या 116 रुपए के ऊपर, यानी कि इसकी क्लोजिंग अगर होती है 117 के आसपास, आपको वॉल्यूम एडिशन दिखाई देता है, तो उस समय आप इसके अंदर ट्रेड ले सकते हैं। Breakout होने के बाद इसके अंदर के जो हमारे टारगेट निकल के आएंगे वो एक सौ इक्कीस रुपये, एक सौ अट्ठाईस रुपये और एक सौ थर्टी थ्री, वन थर्टी थ्री रुपीज़ के टारगेट हमको देखने के लिए मिल सकते हैं। डिपेंड करता है, अगेन फ्लैग का फॉर्मेशन बहुत अच्छा हो रहा है, हाई वॉल्यूम के साथ Stock ऊपर गया था, कंसोलिडेशन हो रहा है इस जोन में। जैसे ही कंसोलिडेशन खत्म होगा हमको यहाँ से Breakout बहुत ही अच्छा देखने के लिए मिल जाएगा। इसके लिए डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है कि इस Stock के ऊपर या इस कंपनी के ऊपर मैं बुलिश क्यों हूँ, तो वो वीडियो आप डिटेल में अगर देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, या फिर मेरी पास्ट प्रीवियस कुछ वीडियोस को देखेंगे तो भी आपको पता चल जाएगा कि इस Stock में आगे और क्या हो सकता है। अगला जो Stock है हमारा वो है IT sector से बिलोंग करता है, जो कि है टेक महिंद्रा। इसको अगर आप डेली चार्ट पे देखेंगे तो आपको एक बहुत ही बेहतरीन पैटर्न बनता हुआ नज़र आएगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं आप। ये मेरा एक तरीके से सिमेट्रिक ट्रायंगल का पैटर्न बन रहा है, उसको बहुत ही अच्छा Breakout दिया है। तो करंट लेवल पे भी आप इस Stock के अंदर एंट्री बना सकते हैं। ये ड्यूरेशन अगर आप देखेंगे तो लगभग तीन से चार महीने का ड्यूरेशन है। पॉसिबिलिटी है यहाँ से Stock जो है वापस रिट्रेस कर सकता है और जब ऊपर जाएगा तो हमको बहुत ही अच्छे लेवल मिलेंगे। जैसे ही ये Stock एक सौ पचासी, एक हज़ार पचासी या एक हज़ार नब्बे के ऊपर की क्लोजिंग देगा, हमको इसमें आसानी से साढ़े ग्यारह सौ से बारह सौ के टारगेट देखने के लिए मिल सकते हैं। अगर मैं शॉर्टर ड्यूरेशन के हिसाब से बताऊं तो यहाँ पे आपको फिर से एक फ्लैग का पैटर्न बनता हुआ नज़र आ रहा है, जो कि Breakout ऑलरेडी हो चुका है। और इसके हिसाब से जो मेरे टारगेट रिसेंट टर्म में है, मैंने जैसा बताया पहला मेरा रेजिस्टेंस है एक हज़ार पचहत्तर का या फिर एक हज़ार पचासी का, वो लेवल इसके लिए मेरा फर्स्ट टारगेट निकल के आएगा। सेकंड टारगेट है मेरा ग्यारह सौ का, थर्ड टारगेट है ग्यारह सौ पच्चीस रुपये का। तो इसको भी आप देख सकते हैं Stock किस तरीके से आगे चल के मूव करेगा, उसी हिसाब से आप इसके अंदर भी अपनी पोजीशन बना सकते हैं स्विंग ट्रेडिंग के अकॉर्डिंग। दोस्तों अगला जो Stock है वो है टाटा पावर। टाटा पावर में आप देखेंगे इसमें भी हमको वही चीज़ नज़र आएगी, एक जोन था या एक रेजिस्टेंस लेवल था जिसको Stock ने दो ट्रेडिंग सेशन में बहुत ही हाई वॉल्यूम के साथ Breakout दिया है। तो ये आगे चल के आपको और भी अच्छे रिटर्न बना के दे सकता है। बट स्विंग ट्रेडिंग की मैं बात करूं, अगर Stock में किसी भी तरीके का फॉल आता है और आपको ये Stock 110 से 112 रुपए के आसपास मिलता है, वो सही समय रहेगा Stock के अंदर एंट्री बनाने का। stop loss इसमें 105 या 107 का आप लगा सकते हैं। और अगर मैं इसमें आपको एक दूसरा पैटर्न बताऊं जिसके हिसाब से आप इसमें काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस हो सकते हैं, तो आप देख सकते हैं ये इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का पैटर्न यहाँ पे बनता हुआ नज़र आ रहा है। तो इसके हिसाब से जो मेरे टारगेट निकल के आएंगे, थोड़े लंबे ड्यूरेशन के हिसाब से मैं बोल रहा हूँ, स्विंग ट्रेडिंग के हिसाब से नहीं बता रहा हूँ, वो मेरे 120, 125 और 130 रुपये के आ सकते हैं जब आपको बाइंग करनी है 110 या 112 रुपये के जोन के आसपास। अगर मैं इसको वीकली चार्ट पे देखूं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं Stock ने एक बहुत ही अच्छे लेवल के आसपास रेजिस्टेंस या करंटली क्लोज हुआ है, जो कि था 115 के आसपास। तो अगर Stock 120 के ऊपर सस्टेन करता है तो लॉन्गर ड्यूरेशन में मुझे 140 और 180 रुपये के लेवल्स भी इसके अंदर देखने के लिए मिल सकते हैं। करंटली जिस हिसाब से कंपनी ये है, आपको और भी ज़्यादा हायर लेवल्स दिख सकते हैं। नीचे के लेवल्स में ये Stock मुझे ऑलरेडी मल्टी बैगर Stock की कैटेगरी में मैंने इसको कंसीडर किया हुआ था, बट अब क्योंकि Stock ऑलरेडी काफ़ी ऊपर आ चुका है तो इस लेवल से मल्टी बैगर रिटर्न नहीं, बट आपको एक डिसेंट रिटर्न ये Stock दिला सकता है। दोस्तों अगला जो Stock है वो है नवीन फ्लोरिन।
इसको आप थोड़ा रिस्की Stock एक तरीके से कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि Stock ने अपना हाई बनाया था, उसके बाद गिरा था, कंसोलिडेट हुआ था और वापस से आज के ही ट्रेडिंग सेशन में हमको ये ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखा है। तो इस Stock के अंदर आपको इस लेवल पे एंट्री बिल्कुल भी नहीं लेनी है, आपको वेट करना है। अगर Stock ऊपर चला जाता है तो जाने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर Stock गिरता है लगभग 3300 या 3250 के आसपास Stock आता है और वहाँ से ट्रेंड रिवर्सल का सिग्नल देता है तो ही इस Stock के अंदर एंट्री लेनी है, क्योंकि टारगेट इसके 3600 के आसपास आएंगे। stop loss 3100 का निकल के आता है। इस Stock को सिर्फ एक ही कंडीशन पे बाय करना है या ट्रेड लेना है जब Stock नीचे आके वापस से अपसाइड की रैली दिखाना शुरू करेगा। ओवरऑल ये Stock पॉजिटिव मोमेंटम में अभी तक चल रहा है। अनटिल अनलेस ये Stock 2900 के नीचे की क्लोजिंग नहीं देगा, ये Stock अभी भी बुलिश डायरेक्शन में ही कंसीडर किया जाएगा। दोस्तों अगला जो Stock है वो है HFCL। आप इस Stock में भी एक तरीके से फ्लैग का पैटर्न बनता हुआ देख सकते हैं। इसमें दो तरीके के लोग फ्लैग बना सकते हैं, एक जो रहेगा ऐसे डाउनवर्ड डायरेक्शन का रहेगा और दूसरा जो रहेगा वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन का रहेगा। सो जो डाउनवर्ड डायरेक्शन था उसका Breakout ऑलरेडी हो चुका था, जो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन वाला था उसका Breakout आज की कैंडल में हुआ है। इसको भी आप देखेंगे अच्छा अपवर्ड मोमेंटम था, वॉल्यूम्स एडिशन थे, कंसोलिडेशन हुआ और एक अच्छी खासी वॉल्यूम के साथ हमको Breakout देखने के लिए मिला है। ये Stock को वीकली चार्ट पे क्या हमको दिखाई देता है वो चीज़ मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर के बाद, लेकिन करंट लेवल से इस Stock में बहुत ही अच्छे टारगेट नज़र आते हैं। Stock अगर सस्टेन करता है पचास रुपये के ऊपर तो इसके अंदर जो मुझे टारगेट नज़र आते हैं वो आते हैं 58 के, 62 के और लॉन्गर टर्म में 68 रुपीज़ तक के टारगेट नज़र आएंगे, जो कि अगेन अगर ये सस्टेन कर गया तो यहाँ से हमको वो टारगेट 7 से 14 ट्रेडिंग सेशन के अंदर भी देखने के लिए मिल सकते हैं। stop loss इसके अंदर जो निकल के आएगा वो 44 से 46 का निकल के आएगा। इसको अगर मैं वीकली चार्ट पे दिखाता हूँ तो आपको एक बहुत ही अच्छी चीज़ समझ में आएगी, वो है कि इसने अपना एक तरीके से मल्टी ईयर रेजिस्टेंस को Breakout दिया है, जो कि था इसका थर्टी फाइव रुपीज़ का। उस मल्टी ईयर रेजिस्टेंस के जो Breakout हुआ है और उस मल्टी ईयर रेजिस्टेंस के Breakout के बाद जो हमारे टारगेट निकल के आ रहे हैं वो भी 60 से 65 रुपीज़ के आ रहे हैं। इवन दो ये ब्रेक, Breakout ऑलरेडी यहाँ पे हो चुका था, अपवर्ड मोमेंटम अभी भी है, फ्लैग बना, फ्लैग का भी Breakout हो रहा है, तो हम देख सकते हैं कि 62 या 65 जो है हमारा मल्टी ईयर रेजिस्टेंस Breakout के से भी टारगेट निकल रहा है, फ्लैग Breakout से भी टारगेट वही चीज़ निकल के आ रही है। तो इस Stock के ऊपर भी अपना ध्यान रख सकते हैं, ये Stock भी आपको अच्छा रिटर्न बना करके आने वाले दिनों में दे सकता है।
दोस्तों, उम्मीद करूंगा जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको इस वीडियो में दी है वो आपके लिए यूजफुल होगी। इस इन्फॉर्मेशन का आप सही तरीके से फ़ायदा भी उठा सकेंगे। एज अ डिस्क्लोजर आपको बताना चाहूँगा, जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने इस वीडियो में दी है या जो भी लेवल्स मैंने इस स्टॉक में बताए हैं वो किसी को भी बाय या सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। मेरी दी हुई जानकारी सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए। अगर मेरी दी जानकारी आपको अच्छी लगती हो तो एक बार आप अपने किसी भी ट्रस्टेड स्टॉक ब्रोकर या फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार डिस्कशन करने के बाद ही भी किसी भी स्टॉक में अपना पैसा निवेश करें।